Hello everyone, तस्वागा थे आपका GNU Blogs में तो आप लोगों के लिए एक important information PG students के लिए MA, MSC, MCA वालों के लिए जिनका selection हुआ है इस साल अभी जो cut-off list है, ये first cut-off list वो आज ही साड़े 12 बजे रात को आई थी तो काफी लोगों ने जो seed blocking किया है तो उन लोगों कहना है कि मैंने fee pay कर दिया है पर so नहीं कर रहा है तो क्या करना चाहिए हमें कुछ लोगों का इवेन ये भी कहना है कि हमने दो बार भी fee payment कर दिया है इवेन third time भी हमने fee payment कर दिया है पर still अभी जो है so नहीं कर रहा है कि हमने fee payment किया है तो इसी सिलसले में मैं आज जेन्य एडिमिस्ट्रेशन गया था वहां से उन लोगों से ये कंसर्ण हमने कहा कि सर ऐसा ऐसा इशू आ रहा है तो जब मैं वहां पे गया था तो वहां पे और भी दो स्टुडेंस मिले जो में भी दिल्ली के ही हैं वो लोग भी आये थे एमसी के थे उनका कहना है कि सर हमारा फी पेमेंट नहीं हो रहा है आमने दो बार फी पेमेंट कर दिया है वहां पे सो नहीं कर रहा है कि हो सकता है कि आप ये नेटवर्क के वज़े से सो कर रहा है या ये आ रहा है गलिच आ रहा है तो आप कल चेक करना हो सकता है कि कल जो है administration के द्वारा जो है ये correction कर दिया जाएगा still अगर कल आपका सही नहीं हो रहा है even कल क्या आज उनका कहना है कि आप जिन लोगों को ये issue आ रहा है आप सब लोग mail जो है लिख दीजिए JNUE help desk को जानते हैं कि जो seat block का time है वो कल तक कही है चार नवंबर तो आपको फी payment करके seat block करना कल काफी जरूरी है तो ये important concern है आपका इसलिए आप उनको mail करें आप call करें वो email ID में आपको वीडियो के description में डाल दे रहा हूँ आप उहां से email लीजिए और वहां पे same issue जो आपका आ रहा है कि payment के बाद payment show नहीं कर रहा है वो आप उनको mail करिये और hopefully कल ये issue solve हो जाना चाहिए तो आप check कर लीजिए अगर नहीं भी हो तो उनको mail करिये उनको call करिये क्योंकि ये issue वही solve करेंगे आपका तो और ये seat जब तक आपका fee payment नहीं दिखाए successful हुआ है तब तक जो है आपका seat block नहीं हुआ तो वो so भी करना चाहिए कि हाँ आपका fee payment हो गया है वो successful दिखा रहा है तो इसलिए ये बहुत ही important concern है आप लोगों का और ये इसलिए आप अभी mail करिए आभी तो mail कर दीजिए और कल call कर लीजिए और कल एक बार आप check कर लीजिएगा hopefully ये solve हो जाना चाहिए अगर नहीं भी हो तो कल उन्हें mail करिए call करिए आप regular उन्हें call करें कि आशे issue आ रहा है वो solve कर देंगे ये issue वही solve करेंगे so that's it guys इसके अलाव अगर आपका कुछ और queries है तो आप comment पर पूछ सकते हैं और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल सब्सक्राइब कर दें क्यूंकि JNU blogs के तो आपको बाकी सारा information मिलता रहेगा जो भी अपडेट से आपको JNU blogs के तरह मिलेगा JNU culture, JNU life, JNU study सब कुछ everything आपको JNU blogs के तरह मिलेगा तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दें मिलते हैं आपसे अगले ब्लोग में बाबाई